उम्र के जिस पड़ाव पर जाकर ये कहा जाता है कि अनुभव बहुत ज़्यादा हो जाता है, Shreshth Bharat पर आज हम वो अनुभव देखेंगे। आज सोनीपत लोकसभा क्षेत्र के इलाके में हम लोग हैं, सोटी गांव है ये, और बड़े बुजुर्ग हमारे साथ देख, आप देख सकते हैं बैठे हुए हैं इस वक्त। चर्चा करेंगे राजनीतिक गलियारों की, किस तरह का माहौल यहाँ बनता है, किस तरह से, जिस तरह से बीजेपी का विरोध देखने को मिलता है, क्या वही सारी बातें हम लोग बता पाएंगे, जिसके बारे में अभी जानना चाहेंगे जो कैंडिडेट्स हैं और जिस तरह से हरियाणा सरकार, बीजेपी सरकार या केंद्र सरकार की हम बात करेंगे तो क्या माहौल रहेगा। बाबूजी, सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे कि एक बार फिर से लोकसभा का चुनाव आ गया है, तो कैसा माहौल है यहाँ?
माहौल तो अभी टिकट तो दूसरी पार्टी को मिला नहीं है किसी को, टिकट मिलने के बाद ही देखा जाएगा क्या होता है।
हो गया ब्रह्मचारी का, सतपाल ब्रह्मचारी का फाइनल।
अभी तो फाइनल होने देना, जो वो टिकट मिलने के बाद ही सोचेंगे किसको वोट जाएगी किसको नहीं।
तो बीजेपी से लोग कितना खुश हैं, क्या कहेंगे बीजेपी के बारे में?
नहीं, खुशी है बीजेपी से, हम बीजेपी से परेशान तो नहीं है, परेशान नहीं है बीजेपी से, खुशी है।
तो तीसरी बार लगातार नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनाना चाहेंगे।
हम प्रधानमंत्री तो बन जाएगा, कोई बात नहीं है, तो है ही क्लियर है तो।
आप क्या कहेंगे इसके बारे में, जिस तरह से राजनीतिक गलियारों में चर्चा हो रही है, क्या मोदी फिर से प्रधानमंत्री बनने वाले हैं?
कुछ उम्मीद घाट लगा है, बार कम है।
क्या वजह मानते हैं?
वो तीसरी बार में मुश्किल है।
कितनी उम्मीद मानते हैं अब की बार बीजेपी की?
उम्मीद तो ये तो चार सौ कर रहे हैं अपना।
तो 400 पार का जो नारा है वो पूरा हो जाएगा?
ये दूसरा कैंडिडेट आओ तभी तो पार पड़ेगी ना यहाँ सोनीपत से।
अभी कुछ कहा नहीं जा सकता इसके बारे में।
अभी कोई कर नहीं सकता।
आप क्या कहेंगे जिस तरह से माहौल चल रहा है अभी, बीजेपी के पक्ष का है या
भाई अब की बार मुश्किल है, वैसे कम आएंगी, चार सौ नहीं आएंगी, दो सौ ढाई सौ के करीब आएंगी।
दो सौ ढाई सौ के करीब बीजेपी ले जाएगी?
हाँ बस।
तो दूसरे नंबर पे कौन सी पार्टी रहेगी?
दूसरे पर तो कांग्रेस की है, इंडिया जो बना रखी इन्होंने
हम्म। जो इंडिया गठबंधन इन लोगों का बना हुआ है वो काम करेगा।
संगठन है। हाँ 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 दो करेगा।
आप भी थोड़ा सा अनुभव रखते हैं इस तरह से, क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में, क्या होना चाहिए अब की बार?
हाँ सर, बीजेपी भी डाउन जाएंगे अभी तो कांग्रेस ही आएगी अब की बार हरियाणा में तो।
कांग्रेस आएगी।
हाँ, अंग्रेज तो हरियाणा में तो कांग्रेस ही है।
अच्छा, कांग्रेस और बीजेपी की जो अगर मध्यस्थता देखें, इसके बीच बचाव का रास्ता हम निकाल
सर वो पहले बीजेपी में सिलेंडर था पाँच सौ रुपए का, ठीक है, वो सब्सिडी खा गए।
हम्म।
अब वो सिलेंडर गरीब आदमी, जैसे मैं गरीब आदमी हूँ, मैं हजार रुपये सिलेंडर कैसे भरवाऊंगा? सिलेंडर भी वो कर दिया, मतलब सिलेंडर भी नौ सौ रुपया कर दिया, हमारा वो बीच का भी खा गए सारा, उसमें क्या दिया उसने गवर्नमेंट ने?
किस सरकार को अच्छा मानते हैं, बीजेपी सरकार अच्छी है या कांग्रेस अच्छी थी?
भाई पहले हम तो कांग्रेस की अच्छी मानेंगे, बीजेपी ने तो, तो वो कर दिया, कितनी महंगाई होगी, कितनी महंगाई बढ़ा दी, हर चीज़ की महंगाई कितनी बढ़ रही है, सिलेंडर क्या है, हर चीज़ की महंगाई बढ़ रही है।
सभी चीजों के रेट बढ़ा दिए गए हैं, वो भी ठीक है। आप युवा हैं, अब की बार जब वोट करेंगे तो किसे वोट देना चाहेंगे?
कांग्रेस को।
वजह क्या मान के चले?
मैं तो 2014 में एक वोट बीजेपी को देकर पछता रहा हूँ, गलत हाथ में देश सौंप दिया लोगों ने। <clears throat> ये महंगाई को लेकर सत्ता में आए थे कि महंगाई इतनी ज्यादा है, महंगाई इतनी ज्यादा है, कांग्रेस ने ऐसा कर दिया, वो कर दिया। लेकिन आज देखो, शिक्षा, स्वास्थ्य या कोई घरेलू सामान है, बिजली है, गैस है, सबके दाम दोगुने हैं। अगर किसी में थोड़ा सा भी विवेक है तो वो बीजेपी को वोट नहीं करेगा।
लेकिन मोदी जी तो कह रहे हैं देश विकसित हुआ है।
कहाँ हुआ विकसित? दिखाओ तो सही, कहाँ हो गया विकसित? देश पे कर्जा, देश पे कर्जा जो सत्तर साल में नहीं हुआ था, इन्होंने सिर्फ दस साल के अंदर उसका दोगुना कर दिया। ये इसको विकसित माने हम? कहाँ विकसित है देश?
युवा जब तक सवाल नहीं करेगा देश कैसे सुधरेगा? आप क्या कहना चाहेंगे, क्या और कुछ क्या कहना चाहेंगे?
भाई लोगों को रोजगार दो, लोगों की जो गरीब गरीबी है उसको दूर करने के लिए कुछ काम करे सरकार।
आप क्या कहेंगे इसके बारे में, जिस तरह की बातें उठ रही हैं?
भाई एक बात बताओ, ठीक है हमारा प्रधानमंत्री 2014 में लोगों की डिमांड थी कि भाई नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री हो, सबने खुल के वोट कराया। और उसके बाद उसने 2016 में आते लोग लाइन में लगा दिए नोटबंदी करके। नोटबंदी में अगर एक नए पैसे का भी फायदा हुआ तो हमें बताओ।
देखो जी, ये 400 पार या 525 भी बोल दे, लेकिन मेरे हिसाब से तो इनकी 200 वो ये सीट आनी ही मुश्किल है, क्योंकि एक तो ये झूठे नारे कुछ भी लगा लो, वो पंद्रह पंद्रह बीस बीस लाख खाते माने थे, आज तक लोगों को पंद्रह रुपए तक खाते में नहीं आए हैं।
आप क्या कहेंगे, नाराजगी तो है, क्या वजह मान के चले नाराजगी की?
हाँ जी।
असल वजह अगर आपकी नजर में कोई है तो वो बताइए।
असल वजह ये है जी, जो महंगाई और बेरोजगारी ने किसान, मजदूर, जमींदार की जो कमर तोड़ रखी है ना, इससे ना खुश हैं, इसलिए कांग्रेस की तरफ झुकाव जनता का है।
जब कोई सरकार अस्तित्व में आती है तो महिलाओं का भी बड़ा योगदान उसमें होता है, तो महिलाएं भी हमारे साथ हैं, जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह का माहौल अभी है, क्या मोदी का चार सौ पार का नारा चल पाएगा? माता जी क्या कहेंगे इसके बारे में, जिस तरह से सरकार कह रही है अब की बार चार सौ पार, क्या कहेंगे?
भाई चार सौ पार को मोदी का आड़ा मोल नहीं है। आड़ा तो भाई जो देखेंगे जो कोई ना सरकार को उतरेगा उन्हें बढ़िया ने, ठीक ना हमारा कुछ करता ना और धरता नरे बाहर ऐसा सिलेंडर कर दिया ये बुढ़िया तो चलती ना और ना घर घर टेकन की का घर घर नहीं टेकती।
कांग्रेस की सरकार अच्छी थी या बीजेपी सरकार अच्छी?
इतनी तेज मना ना बोलना।
भाई कांग्रेस की अच्छी थी। हाँ, इब न्यू लाले इतनी महंगाई बढ़ रही है तो इब क्या करा हम गुजारा क्यों कर करें? जो गरीब आदमी है तो वे क्या करेंगे, वे तो मारे गए।
वो तुम्हारे
चार सौ पार का तो टाइम बताओगा, जैसा भी टाइम होगा वैसा माहौल देखा जाएगा। ठीक है, चार सौ पार होंगे कि नहीं होंगे। रहे आया मोदी ने महंगाई, आलू चालीस रुपये किलो, टमाटर पचास रुपये किलो, तो हर एक चीज कुछ भी ले ले वो पचास तो नीचे नहीं है। और तो हम रसोई का कैसे काम चलाएंगे?
बजट न हमारा थोड़ा है, रसोई का खर्चा ज्यादा है। सिलेंडर बारह से ग्यारह सौ के हो गए थे, साढ़े ग्यारह सौ के, हाँ, और तो हम कैसे करेंगे, कैसे कर पाएंगे वो? और तो मोदी का तो भाई देखेंगे, माहौल देखा जाएगा कैसा है कैसा नहीं है।
महिलाओं से भी हमने जाना, लेकिन कहीं ना कहीं वही समस्या, जैसे रसोई की चीज़ें हैं, खाने पीने की चीज़ें हैं और दाल दलहन है और सिलेंडर है, ये मूलभूत सुविधाएं जो हैं कहीं ना कहीं शून्य दिखाई दी हैं। कुल मिलाकर यहाँ से भी एक नारा आ रहा है कि अब की बार 400 पार का जो बीजेपी नारा दे रही है वो थोड़ा सा मुश्किल दिखाई दे।
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.